असलाम लेकुम, वेलकम टू फ्लेवर्स बाय सानिया, आज हम बनाने वाले हैं आलू घिंडी आईए शुरू करते हैं, सबसे पहले हम एक पैन में राई का तेल डालेंगे, उसे अच्छी तरह गरम करने के बाद, तो बेट की मिर्ची दालने के बाद, पुरी देर चला लेंगे उसमें डालेंगे पतले कटे हुए आलू और उसे दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह पका लेंगे दो से तीन बारिक कटी हुई हरी मिर्च दालेंगे, उसमें आधा खाने का छोटा चमस हल्री पॉडर दालेंगे और उसे मिक्स कर लेंगे एक से दो मिनट आलू पकाने के बाद हम उसमें धाई सो ग्राम भिंडी दाल कर नमक स्वाद अनुसार दाल देंगे अब हलके हाथ से भिंडी और आलू मिला लेंगे और ढग कर पांच से छे मिनट लो फ्लेम पर पका लेंगे अब इसे सर्फ कीजिए गरम गरम रोटियों के साथ अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो सबस्क्राइब और लाइक करना ना भूब